नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel educational study point में। तो देखिए दोस्तों, Delhi Police Constable परीक्षा 27 नवंबर सेकंड शिफ्ट का जो आपका एग्जाम है वो समाप्त हो चुका है। उम्मीद करता हूं जिनका भी सेकंड शिफ्ट में एग्जाम था बहुत ही अच्छा गया होगा आपका एग्जाम। दोस्तों सेकंड शिफ्ट के जीके, जीएस, करंट अफेयर और कंप्यूटर से जो क्वेश्चन आज आपसे पूछे गए वो सभी क्वेश्चन अपने बारी से बारी डिस्कस करेंगे। तो फटाफट से पहले तो आप इस वीडियो को शेयर कर दो। और दोस्तों उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ यहाँ पे कि देखिए दोस्तों, अनअकैडमी जो है ना आपके लिए बिल्कुल फ्री में लेके आया है S B I P O prelims exam के लिए, जिसमें आप तीन टेस्ट जो है ना ले सकते हैं बिल्कुल फ्री में 29 नवंबर को, जिसमें reasoning by Ankush Lamba, quantitative aptitude by Ashish Arora, English by Nimisha Bansal. ये जो है ना आप तीन मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर सकते हैं फ्री के अंदर 29 नवंबर को। तीनों ही मॉक टेस्ट के लिंक जो है मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप इनरोल कर लेना, बिल्कुल फ्री में है। तो चलिए दोस्तों वीडियो अपने शुरू करते हैं। और मैं आपको बता दूं इसके बाद आपका जो थर्ड शिफ्ट का एग्जाम होगा शाम को, मैं आपको ऑल शिफ्ट का जो कंप्लीट एनालिसिस 27 नवंबर का भी करवाऊंगा, सबसे सटीक और सबसे पहले इसी चैनल पे। तो फटाफट से आप चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन जो बेल होता है उसको ऑन करके ऑल पे सेलेक्ट कर लो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज आपसे एक जीके का क्वेश्चन पूछा गया, जिसमें पूछा गया आपसे कि राइट टू प्रॉपर्टी ये जो है ना कब एक लीगल राइट बना था। अब देखिए right to property legal right कब बना, तो सिंपल इसका आंसर है 1978। अगर आपने ये वाला ऑप्शन टिक किया है ना तो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सबसे पहले एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, जो Delhi Police Constable में अभी तक फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के जो जीके के लेवल देखे गए हैं वो ईजी टू मॉडरेट देखे गए हैं। आराम से अगर आपके पास टाइम मैनेजमेंट है तो आप आराम से जो है ना क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते थे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन का जो लेवल था वो मॉडरेट लेवल का ही था। कुछ क्वेश्चन टफ थे, बाकी लगभग क्वेश्चन ईजी टू मॉडरेट थे। जैसे कि एक पूछा गया फाग लोक नृत्य किस राज्य का है, जो अगर आपने सी एच एस एल वाला जो पैटर्न देखा होगा तो बिल्कुल वही पैटर्न है जी के जी एस का, उससे भी आसान मैं कहूँगा। फाग लोक नृत्य हरियाणा का है, आपको पता होगा। मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर साहब हैं वर्तमान में। और सत्यदेव नारायण आर्य ये जो है आपके राज्यपाल हैं हरियाणा के। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था, श्रीलंका की राजधानी बताओ। अब देखिए श्रीलंका की राजधानी डिपेंड ऑन ऑप्शन, ऑप्शन पे डिपेंड करता है। अगर कोलंबो था तो कोलंबो टिक करना था आपको, नहीं तो आपको क्या करना था, श्री जयवर्धनापुरे कोटे, ये सही होता। और प्रधानमंत्री और आने वाले शिफ्टों में पूछे तो क्या करोगे, महिंद्रा राजपक्षे। प्रधानमंत्री श्रीलंका के हैं महिंद्रा राजपक्षे जी। राष्ट्रपति की बात कर, करता हूं तो गोताबाया राजपक्षे ये हैं राष्ट्रपति। और मुद्रा कौन सी है, श्रीलंका रुपया, ये मुद्रा है श्रीलंका की।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया एक पुस्तक से संबंधित, ए बिलियन is enough जो बुक है वो किसके द्वारा लिखी गई है? देखिए ए बिलियन is enough जो पुस्तक है आपकी ये लिखी गई अशोक गुप्ता के द्वारा। अशोक गुप्ता जी ने a billion is enough book को राइट किया था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया था आपसे कि इनमें से कौन सा आईवीसी पैलेस गुजरात से बाहर है। अब देखिए ऑप्शन में काफ़ी थे, जैसे लोथल था ऑप्शन में, तो ये सभी आपको पता होगा गुजरात के अंदर ही हैं सभी के सभी आईवीसी पैलेस। पर राखी गढ़ी भी ऑप्शन में था और राखी गढ़ी आपको मालूम होगा ये जो है ना गुजरात में नहीं है, ये कहाँ पे है आपका हरियाणा में स्थित है राखी गढ़ी। ठीक है दोस्तों, तो राखी गढ़ी आपका करेक्ट आंसर होगा। एक क्वेश्चन आया था विश्व स्वास्थ्य से संबंधित। अब देखिए विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों अगर आपने एसएससी सीएचएसएल से लेकर जितने भी अभी तक एग्जाम कंडक्ट करवाए हैं एसएससी ने, अगर आप, आपने सभी एग्जाम एनालिसिस देखा है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी एग्जाम देने में, क्योंकि बिल्कुल वही पैटर्न पर क्वेश्चन एसएससी पूछ रहा है, क्योंकि ये भी एग्जाम आपको पता होगा दिल्ली पुलिस का एसएससी ही करवा रहा है। विश्व स्वास्थ्य दिवस की बात करते हैं तो ये सात अप्रैल को मनाया जाता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपसे सेकंड शिफ्ट में आया था, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? देखिए पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं आपके N K Singh ji. Very very easy question, सबको पता होगा पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह हैं, काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपसे आज पूछा गया था कि अगस्त 2020 में भारतीय रेलवे के द्वारा कौन सी रेल सेवा शुरू की गई थी? अब दोस्तों अगस्त 2020 की यहाँ पे बात की गई है तो भारतीय रेलवे के द्वारा एक जो रेल सेवा शुरू हुई थी उसका नाम था किसान रेल सेवा। आपने भी सुना होगा किसान रेल सेवा को अगस्त 2020 में भारतीय रेलवे के द्वारा शुरू किया गया था। और एक और चीज़ बता दूं मैं आपके साथ कि मेरी सहेली कैंपेन को भी भारतीय रेलवे के द्वारा ही शुरू किया गया था रिसेंट में। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था कावेरी नदी से, कावेरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है, ये आपसे पूछा गया। तो दोस्तों कावेरी नदी का जो उद्गम स्थल है ये ब्रह्मागिरी हिल से है। आपसे सीएचएसएल के एग्जाम में जो है ना लगभग पूछ लिए गए थे, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी सबके पूछ लिए गए थे, तो बनता है आगे भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे। कावेरी नदी का जो उद्गम स्थल है ये ब्रह्मागिरी है और इसे दक्षिण की गंगा भी बोलते हैं, ये आपको पता होगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आज आपसे पूछा था, मधुमक्खी पालन के अध्ययन को क्या कहा जाता है। अब कुछ कह रहे हैं कि क्वेश्चन ऐसा आया था कि शहद पालन को क्या कहते हैं, तो देखिए दोनों कॉमन ही है, मधुमक्खी पालन कहो चाहे शहद पालन को, इन दोनों के अध्ययन को बोलेंगे अपने एपीकल्चर। ठीक है, तो एपीकल्चर अगर आपने ऑप्शन में टिक किया है तो आपका ये क्वेश्चन बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय वायुसेना के अध्यक्ष कौन है। अब देखिए मैं आपको सभी याद करवा देता हूं, अगर आपको याद नहीं है तो।
वैसे तो सबको याद होना चाहिए क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन लगभग एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। वर्तमान में भारतीय वायुसेना के अध्यक्ष कौन है, ये क्वेश्चन आज पूछा गया। तो देखिए air chief marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria, ये आपके वर्तमान में जो है ना भारतीय वायुसेना के अध्यक्ष हैं। सीडीएस कौन है? जनरल बिपिन रावत जी हैं। और थल सेना के अध्यक्ष की बात करते हैं तो ये आपके जनरल मनोज मुकुंद नरवाणे जी हैं। भारत के वर्तमान में नौसेना अध्यक्ष की बात करें तो ये एडमिरल करमबीर सिंह जी हैं। सभी याद कर लो, एक ना एक क्वेश्चन आगे भी पूछा जाएगा। एक क्वेश्चन आया था कि वर्तमान में जो भारतीय हॉकी टीम है इसके कोच कौन है। वर्तमान में भारतीय हॉकी टीम के कोच की बात करें तो ग्राहम रीड जो है ये भारतीय हॉकी टीम के कोच हैं। और याद रखिए भारतीय क्रिकेट टीम की बात करें तो हेड कोच कौन है? रवि शास्त्री जी। और बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है अभी वर्तमान में? सौरव गांगुली कहोगे आप। एक क्वेश्चन आया कि the art of her deep, the art of her deep जो है ये किसकी एक आत्मकथा है? तो आपको पता होगा अभी जो एक डोनाल्ड ट्रंप आया था भारत में, उसमें उनके साथ उनकी पत्नी भी आई थी मेल, मिलेनिया ट्रंप। तो ये जो है ना आत्मकथा मिलेनिया ट्रंप की है। ठीक है फ्रेंड्स, एक क्वेश्चन आया है आज कि सोडियम कार्बोनेट का उपयोग किस इंडस्ट्री में किया जाता है। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन ये पूछा गया है आज के एग्जाम में कि सोडियम जो कार्बोनेट है इसका जो उपयोग है वो कौन सी इंडस्ट्री में करते हैं। तो देखिए दोस्तों, वॉशिंग सोडा सोडियम कार्बोनेट है जिसमें क्रिस्टलीकरण पानी के 10 अणु होते हैं। सबसे पहले ध्यान रखिएगा, इसका उपयोग ग्लास, साबुन, डिटर्जेंट, पेपर इत्यादि के निर्माण में किया जाता है। तो इसमें आपको आंसर मिल जाएगा। केमिकल फॉर्मूले की बात करूं सोडियम कार्बोनेट के, तो ये होता है NO2CO3। एक क्वेश्चन आज आपसे पूछा था दोस्तों, दिल्ली को भारत की जो राजधानी है ना वो बनाने की जो घोषणा हुई थी वो कब की गई थी। अब इसको अपने थोड़ा डिटेल से समझते हैं। यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कभी-कभी क्योंकि यहाँ पे दो-दो सन होते हैं इस क्वेश्चन में। तो देखिए आपको समझना है कि दिल्ली को भारत की राजधानी बनाने की घोषणा की अगर बात करें तो देखिए उस समय भारत के शासक किंग जॉर्ज पंचम ने 12 दिसंबर 1911 में दिल्ली दरबार में इसकी आधारशिला रखी थी। बाद में British architect sir Herbert Baker और सर एडविन लुटियंस ने नए शहर की योजना बनाई थी। इस योजना को पूरा करने में दो दशक लग गए थे, जिसके बाद 13 जनवरी 1931 को आधिकारिक रूप से दिल्ली देश की राजधानी बनी थी। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन पूछा था आज के एग्जाम में कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 में कितने लोगों को मिला।
तो दोस्तों फर्स्ट शिफ्ट में आपसे पूछा था 2019 का और सेकंड शिफ्ट में पूछा गया 2020 का। तो पाँच लोगों को दिया गया है 2020 में, आपको बता दूं मैं, रोहित शर्मा, विनेश फोगाट, जितने भी यहाँ पे चार नाम है ना, इनके साथ एक नाम और आप ऐड कर लो, रानी रामपाल। तो पांच लोगों को मिला था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 में। एक क्वेश्चन आईपीएल 2020 से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था, कंप्लीट क्वेश्चन नहीं है हमारे पास, पर मैं आपको थोड़े जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं इस बार वो बता देता हूं। विनर टीम मुंबई इंडियंस पांचवीं बार जीता है आईपीएल को। रनर जो रनर अप थे उपविजेता वो दिल्ली कैपिटल्स। फर्स्ट टाइम ये टीम जो है आईपीएल में फाइनल में पहुंची और ये उपविजेता ही बन पाई। ऑरेंज कैप केएल राहुल जो कि किंग्स इलेवन के कैप्टन थे। पर्पल कैप कगिसो रबाडा जो कि साउथ अफ्रीका के फास्ट बॉलर हैं और ये दिल्ली कैपिटल्स टीम से खेलते हैं आईपीएल में। और आईपीएल इस बार 2020 में कहाँ खेला गया तो आप कहोगे यूएई में खेला गया। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था कि वर्तमान जो समय में गन्ने का जो एमएसपी जो एमएसपी है वो कितना है, तो एमएसपी जो है ये आपका 285 दो सौ पिचासी रुपये है। एमएसपी से क्वेश्चन बहुत पूछे जाएंगे तो इसको आप पढ़ के जरूर जाइए। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था default number of sheets in MS Excel, ये आपका क्वेश्चन है कंप्यूटर का जो कि आज के प्रथम पाली फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया, तीन होगा। एक क्वेश्चन था कि एमएस वर्ड में कौन सा कमांड मेनू बार में नहीं होता। जो इंटरनेट है ये आपके ऑप्शन में होगा, पर आपके ऑप्शन में जरूर था, पर याद रखिए कभी भी इंटरनेट एमएस वर्ड के जो है ना मेनू बार में ये कमांड नहीं होता, तो आप इंटरनेट को टिक करोगे। एक क्वेश्चन आया था आईएसपी यानी कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का मुख्य कार्य क्या होता है। देखिए जब भी आपको बोले इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर तो इसका मुख्य कार्य होता है इंटरनेट को एक्सेस प्रदान करने का। एक क्वेश्चन आया था माइक्रोसॉफ्ट किस प्रकार की कंपनी है, तो देखिए जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम आप देख रहे हैं विंडो सेवन, विंडो टेन, ये सभी कौन बनाता है, एक सॉफ्टवेयर कंपनी जिसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट। तो उत्तर आपको मिल गया होगा, ये एक सॉफ्टवेयर कंपनी है। एक क्वेश्चन था सी, सी प्लस एस, जावा, यह कौन से लेवल की भाषाएं होती है, इनको अपने बोलते हैं हाई लेवल लैंग्वेज। नेक्स्ट आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया कि आईएमएफ इंडियन इकोनॉमी से संबंधित एक प्रश्न आया था, कंप्लीट हमारे पास क्वेश्चन भी नहीं है, ऑप्शन भी नहीं है, इसलिए इसका आंसर मैं आपको नहीं दे सकता, पर इस प्रकार से एक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया था आईएमएफ से। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपसे मौर्य वंश से भी पूछा गया था। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारा सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस यहीं पे खत्म होता है। अगर आपने दोस्तों आज सेकंड शिफ्ट में एग्जाम दिया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको अगर क्वेश्चन याद है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन हमारे साथ शेयर जरूर कीजिए, और अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट है तब भी आप कमेंट कर सकते हैं। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना तो बनता है, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं दोस्तों, बस आप एक लाइक करके हमें और मोटिवेट कर सकते हैं। लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और इसके बाद आपको मैं ऑल शिफ्ट का एनालिसिस कराऊंगा जिसमें थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चन भी शामिल होंगे। तो फटाफट से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जो होता है उसको ऑन करके ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए। धन्यवाद, मैं मिलता हूं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ।